गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सेवन क्लास का सामाजिक विज्ञान का पांचवा लेसन शासक और इमारतें पढ़ेंगे। इस लेसन में हम पढ़ेंगे कि किस शासक ने कौन सी इमारत का निर्माण करवाया और किस साल करवाया, और ये इमारतें हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण हैं और देखने या पर पर्यटक के तौर पर हम इनको देखने के लिए जाते हैं और ये बहुत अच्छी कारीगरी के द्वारा इनका निर्माण करवाया गया है। तो आइए आरंभ करते हैं शासक और इमारतें। आप चित्र एक को देखो, कुतुब मीनार का एक छज्जे को दिखाई दे दे रहा है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने लगभग ग्यारह सौ निन्यानवे में इसका निर्माण करवाया था। छज्जे के नीचे का जो छोटा हिस्सा है वहाँ पर मेहराब तथा ज्योतिर्मय रेखाएँ दिखाए के नमूने देखे देखे जा सकते हैं। इन छज्जों के नीचे दो पट्टियाँ भी दिखाई दे रही होगी जो अरबी भाषा में है। मीनार का जो बाहरी हिस्सा है वो घुमावदार तथा कोणीय है। ऐसी सतह पर जो लिखने का, लिखने के लिए काफ़ी परिशुद्धता और काफ़ी स्वार्धिक जो योग्य कारीगर है वही इस काम को कर सकते हैं। ये जो है ये 800 साल से पूर्व कुछ ही इमारतें जो हैं वो पत्थरों और ईंट की बनी होती थी। तेरहवीं में शताब्दी में कुतुब कुतुब मीनार जैसी इमारतों का देखने वालों पर क्या प्रभाव पड़ा होगा। कुतुब मीनार के बारे में साथ में भी बताया गया है कि ये पाँच मंजिला इमारत थी। इसके अभिलेखों की पट्टियों इसके पहले छज्जे के नीचे हैं। इस इमारत की पहली मंजिल का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक तथा शेष मंजिलों का निर्माण बारह सौ उनतीस के आसपास इल्तुतमिश ने करवाया। कई वर्षों में यह जो है इमारत आंधी तूफान तथा भूकंप की वजह से क्षतिग्रस्त हो गई। अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक, फिरोज शाह तुगलक तथा इब्राहिम लोदी ने इसकी मरम्मत भी करवाई थी। आठवीं और अठारहवीं शताब्दी के बीच के राजा जो भी हुए थे उनके अधिकारियों ने दो तरह का इमारतों का निर्माण करवाया। पहली तरह की इमारतों में सुरक्षित संरक्षित तथा दूसरी और दूसरी दुनिया में आराम विराम की भव्य किले, महले और मकबरे थे। दूसरी श्रेणियों में मंदिर, मस्जिद, हौज, कुएँ, सराय, बाजार जैसी जनता के लिए उपयोगी इमारतें थीं। राजाओं से आशाएँ या उपेक्षाएँ की जाती, अपेक्षा की जाती थी कि वे अपनी प्रजा का देखभाल करेंगे तथा प्रजा के उपयोग और आराम के लिए इमारतों का निर्माण करवाएँ, करवाकर राजा उनकी प्रशंसा पाने की आशा करते थे।
इस तरह के निर्माण कार्य व्यापारियों सहित अन्य व्यक्तियों के लिए भी किए जाते थे। वे मंदिर, मस्जिद और कुओं का निर्माण भी करवाते थे। परंतु घरेलू स्थापत्य व्यापारियों की विशाल हवेलियों के जो अवशेष है वो अठारहवीं शताब्दी से ही मिलने आरंभ होते हैं। अभियांत्रिक कौशल तथा निर्माण कार्य। स्मारकों से हमें अनेक निर्माण में जो प्रयोग शिल्प विज्ञान का भी पता चलता है। छत का उदाहरण लीजिए, हम चार दीवारों के आर पार लकड़ी की सहतीर या एक पत्थर की पट्टियाँ रखकर छत बना सकते हैं, लेकिन यह कार्य उस समय बहुत कठिन हो जाता है जब हम एक विस्तृत अधिरचना वाले विशाल बड़े कक्ष का निर्माण करना चाहते हैं। इसके लिए अधिक परिष्कृत कौशल की ज़रूरत होती है, इसके लिए अधिक ज्ञानी ज्ञान की ज़रूरत होती है। सातवीं और जो दसवीं सदी थी वहाँ के मध्य वास्तुकार भवनों में और अधिक कमरे, दरवाजे और खिड़कियाँ बनने लगे। छत, दरवाजे और खिड़कियाँ अभी भी दो खंभों के आर पार एक अनुप्रस्थ सहतीर बनाए रखने जाते थे। वास्तुकला की यह शैली अनुप्रस्थ टोडा निर्माण कहलाई जाती है। एक नंबर के क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि अनुप्रस्थ टोडा निर्माण किसे कहते हैं या क्या कहलाई जाती है, तो यहाँ पे आपका उत्तर मिल जाएगा। दो उर्दू ऊर्ध्वाकार खंभों के आर पार एक अनुप्रस्थ सहतीर बनाए रखे जाते थे खिड़कियों के लिए। वास्तुकला की जो इस प्रकार की जो शैली बनती थी उसे ही अनुप्रस्थ टोडा निर्माण कहा जाता था। आठवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच मंदिर, मस्जिद, मकबरों तथा सीढ़ीदार कुओं का भी निर्माण हुआ, इसी शैली में हुआ। ग्यारहवीं सदी के आरंभ में जो मंदिर का जो निर्माण है वो बताया गया है यहाँ पे शिव की स्तुति में बनाए गए। कंदेरिया महादेव मंदिर का निर्माण चंदेल राजवंशों के राजा धंगदेव द्वारा नौ सौ निन्यानवे में किया गया। मंदिर की योजना है एक अलंकृत द्वार से उसके प्रवेश भाग और मुख्य सभा भवन जहाँ नृत्य का आयोजन होता था तक पहुँचा जाता है। प्रमुख देवता की मूर्ति मुख्य मंदिर गर्भगृह में रखी जाती है। धार्मिक अनुष्ठान इसी तरह से किए जाते हैं। केवल राजा इसके निकट या उसके परिवार पुरोहित एकत्रित होते थे। खजुराहो में समूह में राजकोषीय राजकीय मंदिर शामिल है जहाँ सामान्य जनमानस आम आदमी को जाने की अनुमति नहीं थी। ये मंदिर सुप्रकृष्ट अतुकर्ण मंत्री मूर्तियों से सजे हुए थे। चित्र नंबर चार में आप तंजावुर के राज राजेश्वर मंदिर का शिखर देखिए। उस समय के मंदिरों में सबसे ऊँचा था। इसका निर्माण जो था वो बहुत कठिन था। उन दिनों कोई क्रेन भी नहीं थी और शिखर पर नब्बे टन का पत्थर ले जाना इतना अधिक भारी होता था कि उसे अपने व्यक्ति अपने आप उठाकर नहीं ले जा सकते थे। इसलिए इस काम के लिए वास्तुकारों ने मंदिर के ऊपर तक पहुँचने के लिए एक चढ़ाईदार रास्ता बनाया। रोलरों द्वारा भारी पत्थर को ऊपर के रास्ते ले जाया गया, जहाँ इस काम के लिए चार किलोमीटर से ज़्यादा लंबा रास्ता तैयार किया गया, जिसे चढ़ाई खड़ी ना हो। मंदिर बन जाने के बाद इसे गिरा दिया गया, लेकिन उस क्षेत्र के लोगों ने मंदिर निर्माण के अनुभव को काफ़ी समय तक याद रखा। आज भी मंदिर के पास एक गाँव को चारुपलम कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है चढ़ाईदार रास्ते का गाँव। बारहवीं सदी में दो प्रौद्योगिक एवं शैली संबंधी परिवर्तन हुए। दरवाजों और खिड़कियों के ऊपर अधिरचना का भार कभी मेहरबों पर डाल दिया जाता। वास्तुकला का यह चापकार रूप था। सीमेंट निर्माण कार्य में जो होता है वो पत्थर, चूना या सीमेंट का प्रयोग बढ़ गया। यह उच्च श्रेणी की सीमेंट होती थी, जिसे पत्थर के टुकड़ों के मिलाने से कंक्रीट बनती थी, जिसकी वजह से विशाल ढांचों का निर्माण बहुत सर आसानी से और तेज़ी से होने लगा। आप चित्र छः में निर्माण स्थल पर एक नज़र देख सकते हैं। चित्र दिया गया है जहाँ पर कार्य किया जा रहा है। मंदिर, हौज और मस्जिदों का निर्माण। मंदिर और मस्जिदों का जो निर्माण है वो भी बहुत सुंदर तरीके से किया जाता, क्योंकि वहाँ वे उपासना के स्थल थे। वे अपने संरक्षक की शक्ति, धन, वैभव तथा भक्ति भाव का प्रदर्शन करते थे। उदाहरण के लिए राज राजेश्वर मंदिर को देख लो। एक अभिलेख से इस बात का भी संकेत मिलता है कि इस मंदिर का निर्माण राजा राजदेव ने अपने देवता की उपासना के लिए किया था। राजा और उसके देवता का नाम काफ़ी मिलते जुलते हैं। राजा ने इस तरह का नाम इसलिए रखा क्योंकि यह मंगलकारी था और राजा खुद को ईश्वर के रूप में दिखाना चाहता था। धार्मिक अनुष्ठान के लिए मंदिर में एक देवता दूसरे देवता का सम्मान करता था। सभी विशाल मंदिरों का निर्माण राजाओं ने करवाया था। मंदिरों के अन्य लघु देवता शासकों के सहयोगी तथा उसके अधीन के देवी देवता थे।
मंदिर शासकों और उसके सहयोग द्वारा शासित विशाल का एक, विश्व का एक छोटा सा रूप था, जिस तरह से वे राजकीय मंदिरों में इकट्ठा होकर अपने देवताओं की प्रार्थना करते हैं थे। ऐसा दिखता था कि मानो उन्होंने देवता के न्यायप्रिय शासन को पृथ्वी पर ला दिया। दिखावटी तौर पर जो उनका देखने का एक नज़रिया था वो ये ऐसा दिखाई देने लगा कि भगवान का जो न्यायप्रिय शासन है वो केवल धरती पर आ गया है। मुसलमान सुल्तान और बादशाह स्वयं को भगवान के अवतार होने का दावा तो नहीं करते थे, किंतु फारसी दरबार इतिहास में सुल्तान का वर्णन अल्लाह की परछाई के रूप में हुआ है। दिल्ली की एक मस्जिद के अभिलेख से पता चलता है अल्लाह ने अलाउद्दीन को इसलिए शासक चुना क्योंकि उसके अतीत के महान विविधकर्ताओं मूसा और सुलेमान की विशेषताएं मौजूद थी। सबसे महान विधिकर्ता और वास्तुकार अल्लाह स्वयं था। उसने अव्यवस्था को दूर करने और विश्व का सर-, सृजन करने और एक व्यवस्था संतुलन कायम किया था। सत्ता में आने पर प्रत्येक राजा, राजवंश के राजा ने शासक होने के अपने नैतिक कार्य पर जोर डाला। उपासनाओं के स्थानों के निर्माण ने शासकों ईश्वर के साथ जो संबंध है वो खास या नज़दीक बनाने की घोषणा का मौका दिया। ऐसी उद्घोषणा तेजी से बदलती राजनीति के संदर्भ में बहुत महत्व ग्रहण कर लेती है। शासकों ने विद्वान तथा धर्मनिष्ठ व्यक्तियों को भी आश्रय प्रदान किया और अब उन्होंने अपनी राजधानी तथा नगरों को महत्वपूर्ण सांस्कृतिक केंद्र के रूप में दिखाया या परिवर्तन का प्रयास किया। इन सबसे उनके शासन तथा राज्य को व्याख्याति मिली। व्यापक समझ यह थी कि न्यायप्रिय राजा का राज ऐसा होगा जहाँ खुशहाली होगी, पर्याप्त वर्षा होगी। इसी तरह हौज और जलाशयों के निर्माण के द्वारा बहुमूल्य पानी उपलब्ध कराने की कार्य बहुत प्रशंसा की जाती थी। सुल्तान इल्तुतमिश ने दिल्ली एकोना के निकट एक विशाल तालाब का निर्माण करके व्यापक सम्मान प्राप्त किया। इस विशाल जलाशय इस लेस इस लेसन में हमने अब तक पढ़ा है कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में, जिसने कुतुब मीनार का निर्माण करवाया। कुछ राजाओं ने मंदिरों का निर्माण करवाया या बदलते समय के साथ साथ चूना सीमेंट आदि का भी निर्माण हुआ। लोगों ने, राजाओं ने अपने आप को कैसे भगवान के दूत के रूप में माना आदि इस लेसन में अब तक हमने पढ़ा। इसके बाद भी इस लेसन में हम और भी चर्चा करेंगे विभिन्न मंदिरों, मस्जिदों और तालाबों के बारे में, तो वो सब कुछ अगले क्लास में। धन्यवाद।